हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल — Edofile आज की वीडियो में हम लोग डिस्रिस करेंगे कॉम्टन एफेक्ट के बारे में तो कॉम्टन एफेक्ट क्या होता है इसको हम लोग डिस्रिस करेंगे जब कोई radiation बहुत ही high frequency की जैसे कि high frequency की क्या होती है एक्स रे होती है गामा रे होती है यह सब high frequency की radiation होती है जब यह radiation high frequency की किसी matter पे incident करती है जब यह radiation बहुत ही high frequency की किसी matter पे incident करती है मालेजे यह है और यह matter पे incident कर रही है तो यह observe किया गया कि जो पहले इस radiation की wavelength थी उसके scatter होने के बाद में wavelength बढ़ गया wavelength क्या हो गया? बढ़ गया यह देखे पहले wavelength छोटी दी यहाँ पे scatter होने के बाद wavelength बढ़ गया इसी को कहा जाता है Compton Effect क्या कहा जाता है? Compton Effect जब X-ray किसी matter से scatter होता है तो उसका wavelength increase हो जाता है Is that clear? वेवलेंट क्या हो जाता है इसी को हम लोग कहते हैं कॉम्टन एफेक्ट अब हम लोग जानेंगे पहले एक्सपरिमेंट किया उन्होंने बताया ऐसा नहीं होता है तो चलिए हम एक्सपरिमेंट करते हैं और इसको और डीपली समझते है यहां पर मैंने एक एक सरे लिया आप कह सकते हैं कोई रेडियशन जिसकी high frequency है मैंने लिया एक सरे तो यहाँ पर X-ray लिया तो आप जानते हैं कि photon के energy क्या होती है H new मैं लिख सकता हूँ और इसकी wavelength को मैं lambda माल लेता हूँ यह wavelength किसको कहते हैं दो consecutive crest या truff की distance होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं wavelength तो यह lambda इसकी wavelength है बाद में जब इसने एक matter graphite पर incident किया अब यह incident करेगा तो किस पर करेगा charge particle जैसे कि electron क्योंकि waves क्या होती है बहुत ही छोटी होती है photon बहुत छोटा होता है तो वो छोटे ही particle पर incident करेगी जैसे कि electron जब यह electron पर incident करेगी तो यह scatter हो जाएगी और scatter होने के बाद में इसकी wavelength क्या हो जाएगी increase हो जाएगी इसकी wavelength को माल लेते हैं lambda n तो बाद में यह हमने observe कि wavelength क्या हो गई increase हो गई तो wavelength जब increase होगी तो इसकी energy क्या होगी decrease होगी जैसा कि हम लोग पहले पढ़ चुके हैं कि wavelength जादा होगी तो energy कम होगी तो इस photon की energy कहां चली गई मान लिजे कि इस photon की energy पहले थी E आप मान लेते हैं energy हो गई इसकी E2 तो बाकी energy कहां चली गई energy loss हुआ तो energy जो loss हुआ यहाँ पर वो electron ने absorb कर लिया और यही electron में kinetic energy आ गया और यह recoil कर गया इधर की तरफ Is that clear? तो इसके energy को हम लोग मान लेते हैं M और C square तो यह है हमारा Compton Effect एक बार मैं definition पढ़ना चाहूँगा Compton Effect describes the scattering of a photon Compton Effect क्या करता है? Scattering of a photon को describe करता है जैसे कि X-rays, Gamma rays मैंने आपको पहले ही बताया यहाँ पर By a charge particle charge particle मतलब graphite के अंदर क्या है? Electrons है उसी पर यह define करेगा It results in decrease in energy जिससे क्या होता है? Energy decrease होती है यहाँ पर energy ज़्यादा थी क्योंकि wavelength कम थी तो इसलिए यहाँ पर energy ज़्यादा थी बाद में scattering होने के बाद energy क्या होगे? Decrease होगे In energy and increase in wavelength of the photon और wavelength क्या होगे? Increase होगे Call the Compton Effect इसको हम लोग क्या कहते है? Compton Effect और जो यहाँ पर energy क्या होगे? कम होगे वो energy कहाँ shift होगे? recoil electron में अगले वीडियो में हम लोग इसके derivation पर distance करेंगे वीडियो देखने लिए Thank you Thank you so much